एक 16 साल की बेटी साक्षी उसको मुहम्मस साहिल ने चाकूँ से गोद के हत्या कर दिया 30-35 बार चाकूँ मरने के बाद भी पेट नहीं भरा तो पत्थल से कुचल के पत्थल पहले पत्थल बाजी करते थे अब तो पत्थल से कुचल रहें सर को कुचल रहें और इस हत्या के बाद जैसे हमेशा होता आया ट्विटर पर ट्रेंडिंग हो गई जस्टिस वार साक्षी बहुत सारे लोगों ने फेस्बूक पर फोटो शेयर कर दिया साक्षी को नयाए दो केंडल मार्च हो गया साक्षी के हत्यारों को फंसी दो पर नेताओं की भी बयान आ गए बहुत सारे आपको जो हिंदू ही तैसी कहते हैं वो भी अपने बयान दे रहें और हमेशा ऐसा होता है पिछले 75 साल में ही हो रहा है हत्या होती है कंडल मार्च होता है बयान आता है निंदा होती है तू तू मैं मैं होगा आरोप रत्यारोप होगा नूरा कुस्ती होगी लेकिन जो काम करना चाहिए वो काम नहीं होता मैं ये पूछ रहा हूँ चीन में किसी साक्षी की हत्या क्यों नहीं होती सिंगापुर में कोई साहिल मुहम्मद आके किसी साक्षी को क्यों नहीं मार देता कोरिया में किसी मुहम्मद साहिल की इतनी हिम्मत क्यों नहीं पढ़ती कि वहां कि किसी साक्षी को मार दे ये भारत में ही मुहम्मद साहिल साक्षी को क्यों मारता है जानते हैं क्यों क्योंकि हमारा कानून घटिया है हमारी सिक्षा में वस्ता घटिया है जब तक या अल्प संख्यक बहु संख्यक का खेल खतम नहीं होगा तब तक मुहम्मद साहिल साक्षी को मारता रहेगा जब तक इस देश में ये मदर्सा मिस अंडी स्कूल बंद नहीं होंगे और समान सिछा लागू नहीं तब तक मोहमद साहिल साक्षी को मारता रहे गा जब तक इस देश में सारे परसनला खतम नहीं होगे सब के लिए एक समान नागरिक संगिता नहीं बनेगी तब तक कोई इनकोई एक मुहम्मद साहिल किसी एक साक्षी को मारता रहेगा जब तक इस देश में कठोर कानून नहीं होगा एक घंटे के अंदेर फाई आर हो एक महिने के अंदर जाच पूरी हो और एक साल के अंदर फांसी पे लटका दिया जाए दरिंदों को जब तक ये कानून नहीं बनेगा पुलिस चार्टर जुडिशे चार्टर नहीं लागू होगा तब तक रोज एक महम्मस साहिल किसी एक साक्षी को मारता रहे इसलिए मैं बार-बार कहता हूँ तू-तू-मैमे करने निंदा करने आरोप रत्यारोप करने कैंडिल मार्च करने ट्विटर ट्रेंडिंग करने फेस्बूक पे लिखने फांसी की मांग करने से फांसी नहीं होगी फांसी देने के लिए तो कानून बनाना पड़ेगा नारको पॉली ग्राप बेन मैपिंग कानून बनाना पड़ेगा अब उसे पुलिस पूस्ताच कर रही चलती रहेगी पूस्ताच गवाहों के बयान होते रहेंगे इधर जी रहोगी उधर जी रहोगी यही चलेगा फांसी नहीं होगी, आज तक फांसी हुई किसको, कमलेस तीवारी के हत्यारों को फांसी हो गई क्या, बादल के हत्यारों को फांसी हो गई क्या, डाक्टर नारंग के हत्यारों को फांसी हो गई, हीना तलरेजा के हत्यारों को फांसी हो गई, अंकिस सकसेना के हत्यारों को फां सी वी इसके बावरत में कहीं न कहीं एक है कि सिनि किसी साक्षी को या तो लब защ害 में नहीं फसा लिया जाता और नहीं अगर हम तो मार नहीं दिया जाता पिमीょuğ देखते देखते अफगानिस्तान में ख़तम हो गए पाकिस्तान में खतम हो गए, बंगला डेस में खतम हो गए, हिंदुस्तान के नवराजियों में खतम हो गए, भारत के 200 जिलों से पलायन हो रहा है, इसके बावजूद भी जो काम होना चाहिए उसकी मांग करते ही नहीं, टीवी में डिबेट होती है, लेकिन जहाद का समाधान क्या उसमें चर है, इसको खतम करना पड़ेगा, या अल्प संख्यक बाव संख्यक का कॉंसेप्ट खतम करना पड़ेगा, माइनार्टी मेजॉटी का कॉंसेप्ट खतम करना पड़ेगा, मदर्सा मिसंडी स्कूल बंद करना पड़ेगा, गुर्कूल सिक्षा लागू करनी पड़ेगी, वै वस्तनला खतम करके समानिगरी संहितना लागू करना पड़ेगा तब जाके सब के बीच में प्रेम बढ़ेगा तब जाके साक्षी बचेगी। ऐसे नहीं बचेगी बतोले बाजी करने से भासर बाजी करने से गुस्पेटियों खिला फांसी देने का कानून बनाना पड़ेगा जहादियों को फांसी देने कानून बनाना पड़ेगा और नियाईक बिवस्था ठीक हो नियाईक बिवस्था एक साल के अंदर सजा होना सुर ग्राइब त्यारोग इससे कुछ नहीं होने वाला नजहाद रुकेगा न मजभी उनमाद रुकेगा न साक्षी बचेगी देश को बचाना है सनातन संस्कृति को बचाना है तो कानून बनाना पड़ेगा पुलिस रिफार्म जुडीशिल रिफार्म अलक्सन रिफार्म करना पढ़ेगा इसलिए मेरा आपसे निवेदन है इस वीडियो को अधिक सरी लोग तक पहुंचाईए अपने सांसोदों को टैक करके ट्वीट करिए अपने चेत्र के विधाय को तक पहुंचाईए अपने सारे वाटसप गूरूप में फैलाईए लोग को पता चलना चाहिए कि स समाधान कानून बदलना ही है कानून बदलने से समाधान होगा अच्छी अच्छी बाते करने से नहीं